नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों भारत सरकार की 10 ऐसे Portal है, 10 योजना का जो सबको मालूम होना चाहिए, जिसे आप घर बैठे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और गवर्नमेंट से बहुत ही बड़ी-बड़ी आप बेनिफिट उठा सकते हैं, यहां तक कि आप गवर्नमेंट से पैसा भी ले सकते हैं। तो कौन-कौन सी योजना है, कौन-कौन सी Portal है, किस प्रकार से आवेदन करना है, किस प्रकार से हमें बेनिफिट मिलेगा, सारा कुछ इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम गवर्नमेंट का पहला वेबसाइट के बारे में बात करने वाले हैं कि गवर्नमेंट का कौन सा वेबसाइट है और किस प्रकार से हमें बेनिफिट मिलने वाला है। तो दोस्तों अगर आप गरीबी रेखा से नीचे आते हैं और अगर आप लेबर कार्ड घर बैठे ऑनलाइन बनाना चाहते हैं तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले जो है कि आपको किसी एक ब्राउजर को ओपन करना है और ब्राउजर में टाइप करना है स्टेट लेबर डिपार्टमेंट। इस प्रकार से टाइप करने के बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल Portal इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और इस Portal पे यहाँ पे देखिए सभी स्टेट का नाम जो है कि इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। जिस स्टेट का आप लेबर कार्ड बनाना चाहते हैं उस स्टेट के लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना होगा और यहीं से आप घर बैठे लेबर कार्ड को बना सकते हैं और गवर्नमेंट से आप फिर बहुत बड़ी-बड़ी बेनिफिट उठा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि अगर आप लेबर कार्ड घर बैठे बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कौन सा वेबसाइट पर जाना होगा। तो दोस्तों उसके लिए स्टेट गवर्नमेंट लेबर डिपार्टमेंट के वेबसाइट पर आपको चले आना होगा और यहीं से आप जो है कि अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जिस स्टेट का आप अप्लाई करना चाहते हैं उस स्टेट का जो लिंक यहाँ पे दिख रहा है इसी लिंक के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए स्टेट का ऑफिशियल Portal यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहीं से आप जो है कि लेबर कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं गवर्नमेंट का दूसरा वेबसाइट के बारे में कि गवर्नमेंट का दूसरा वेबसाइट कौन सा है। तो दोस्तों अगर आप एक किसान हैं और अगर आप पीएम किसान सम्मान निधि योजना का बेनिफिट लेना चाहते हैं, सालाना का छह हजार रुपया लेना चाहते हैं, तो उसके लिए ब्राउजर में टाइप करना होगा पीएम किसान। उसके बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। पीएम किसान सम्मान निधि योजना का ऑफिशियल Portal इस प्रकार से ओपन हो जाता है। तो अगर आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का फायदा लेना चाहते हैं, सालाना का छह हजार रुपया का बेनिफिट उठाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको कौन सा वेबसाइट पर आना है। तो उसके लिए आपको ब्राउजर में टाइप करना है पीएम किसान सम्मान निधि योजना। टाइप करने के बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो गवर्नमेंट का इस प्रकार का Portal ओपन हो जाता है और यहीं से आप जो है कि रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
और यहीं से आप अप्लाई करके गवर्नमेंट से बेनिफिट उठा सकते हैं। अब हम बात करते हैं गवर्नमेंट का तीसरा वेबसाइट के बारे में कि तीसरा कौन सा वेबसाइट है और किस प्रकार से हमें बेनिफिट मिलने वाला है। तो तीसरा वेबसाइट के लिए आपको ब्राउजर में टाइप करना है PMMVY। इस प्रकार से टाइप करने के बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है। इस योजना का नाम है प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना। इस योजना में उन लोगों को आवेदन करना है जो महिला गर्भवती हैं, उन लोग जो है कि इस वेबसाइट पर आकर आवेदन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे देखिए बताया गया है कि इस स्कीम से, इस योजना से अभी तक कितने लोगों को बेनिफिट मिला है, इस प्रकार से यहाँ पे देखिए काउंट करके बताया गया है। तो अगर आप पहली बार माँ बनती हैं तो गवर्नमेंट के द्वारा आप सभी को दो इंस्टॉलमेंट में पाँच हजार रुपये की राशि दिया जाएगा आपके बैंक अकाउंट में। और यही अगर आप दूसरी बार माँ बनती हैं और कन्या शिशु को अगर आप जन्म देती हैं तो उसके लिए आप सभी को बैंक अकाउंट में एक इंस्टॉलमेंट में छः हजार रुपये ट्रांसफर किया जाएगा। आवेदन करने के लिए क्या करना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर को टाइप करना है, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अकाउंट को यहाँ पे क्रिएट करना होगा। उसके बाद फिर से इस पोर्टल पे लॉगिन करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने एक पेज देखने के लिए मिलेगा, उस पेज को सही तरीके से आपको फिलअप करना होगा। अब हम गवर्नमेंट का चौथा वेबसाइट के बारे में बात करते हैं कि चौथा वेबसाइट कौन सा है और किस प्रकार से हमें बेनिफिट मिलने वाला है। तो उसके लिए ब्राउजर में टाइप करना होगा PMUY। इस प्रकार से जैसे आप टाइप करते हैं उसके बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है और इस योजना का नाम है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। तो अगर आप गरीबी रेखा से नीचे आते हैं और अगर आप एक महिला हैं तो इस योजना में आप आवेदन कर सकते हैं और गवर्नमेंट से बिल्कुल फ्री में भरा हुआ गैस ले सकते हैं। इस योजना में आवेदन करने के लिए थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए बताया गया है कि इस योजना में कौन लोग आवेदन कर सकते हैं, इस प्रकार से यहाँ पे देखिए बताया गया है। उसके बाद जैसे आप क्लिक here के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे तीन कंपनी का नाम देखने के लिए मिल जाता है जिसमें आप कनेक्शन लेना चाहते हैं, उस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ से गैस कनेक्शन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो बिल्कुल फ्री में भरा हुआ सिलेंडर चूल्हा के साथ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ तक कि तीन सौ रुपये का सब्सिडी भी आप सभी को दिया जाएगा। अब हम गवर्नमेंट का पांचवा वेबसाइट के बारे में बात करते हैं कि पांचवा वेबसाइट कौन सा है और किस प्रकार से हमें बेनिफिट मिलने वाला है। उसके लिए ब्राउजर में टाइप करना है SBM। इस प्रकार से टाइप करने के बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो फिर उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन। जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए इस प्रकार का गवर्नमेंट का ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाता है और इस योजना का नाम है स्वच्छ भारत मिशन योजना। यहाँ से उन लोगों को बेनिफिट दिया जा रहा है जिनके घर में शौचालय नहीं है, और अगर आप शौचालय बनाना चाहते हैं तो गवर्नमेंट के द्वारा आप सभी को आर्थिक सहायता बारह हजार रुपया शौचालय बनाने के लिए दिया जाता है। तो अगर आपको अभी तक शौचालय का पैसा नहीं मिला है और अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इस वेबसाइट पर चले आना है और यहीं से आपको आवेदन करना है। कैसे आवेदन करना है इस पर ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो के देखकर आप शौचालय बनाने के लिए बारह हजार रुपये गवर्नमेंट से ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं गवर्नमेंट का छठा वेबसाइट के बारे में कि कौन सा छठा वेबसाइट है और हमें किस प्रकार का बेनिफिट मिलने वाला है, कैसे आवेदन करना होगा। चलिए सबसे पहले इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। उसके लिए ब्राउजर में टाइप करना है बेनिफिशरी एन एच ए। इस प्रकार से टाइप करने के बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इसी लिंक के ऊपर क्लिक करना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो अगर आप गरीबी रेखा से नीचे आते हैं और अगर आप आयुष्मान कार्ड बनाना चाहते हैं तो आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले आपको वेबसाइट पर चले आना होगा beneficiary dot N H A dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर सबसे पहले आपको आना होगा और यहीं से आप घर बैठे आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और जैसे आप आयुष्मान कार्ड को बना लेते हैं तो फिर आप पाँच लाख तक का मुफ्त इलाज सालाना का करवा सकते हैं। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालकर सबसे पहले लॉगिन करना होगा और यहीं से आपको आवेदन करना होगा और तुरंत का तुरंत आयुष्मान कार्ड बनकर रेडी हो जाएगा। अब हम गवर्नमेंट का सतमा वेबसाइट के बारे में बात करने वाले हैं कि सतमा वेबसाइट कौन सा है और हमें किस प्रकार का बेनिफिट मिलने वाला है। चलिए सबसे पहले इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। तो उसके लिए ब्राउजर में टाइप करना है एन एफ एस ए। टाइप करने के बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है। और दोस्तों अगर आप नया राशन कार्ड बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इस वेबसाइट पर चले आना है और यहीं से आप नया राशन कार्ड बना सकते हैं। इसके लिए कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। नया राशन कार्ड बनाने के लिए साइनिंग रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करना है, पब्लिक लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस प्रकार का एक वेबसाइट ओपन हो जाता है और यहीं से आप नया राशन कार्ड बनाने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम गवर्नमेंट का आठवां वेबसाइट के बारे में बात करने वाले हैं कि आठवां वेबसाइट कौन सा है और हमें किस प्रकार का बेनिफिट मिलने वाला है और किस प्रकार से हम अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए ब्राउजर में टाइप करना होगा एस एस यू पी। उसके बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है।
आधार कार्ड का ऑफिशियल Portal इस प्रकार से ओपन हो जाता है। और दोस्तों आधार कार्ड रिलेटेड अगर आप घर बैठे काम करना चाहते हैं तो कुछ सर्विस का काम जो है कि आप घर बैठे कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए बहुत सारे सर्विस दिया गया है जो आप यहाँ से कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट को अपडेट कर सकते हैं, आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, आधार कार्ड में एड्रेस को चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे सर्विस जो है कि घर बैठे आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, इसी वेबसाइट पर आपको चले आना है और इसी वेबसाइट के मदद से आधार कार्ड का कुछ सर्विस का काम घर बैठे कर सकते हैं। अब हम गवर्नमेंट का नौवां वेबसाइट के बारे में बात करने वाले हैं कि गवर्नमेंट का नौवां वेबसाइट कौन सा है और हमें किस प्रकार से पैसा मिलेगा, किस प्रकार से फायदा मिलेगा, किस प्रकार से हम योजना का बेनिफिट उठा सकते हैं। चलिए सबसे पहले इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। उसके लिए ब्राउजर में टाइप करना है ई श्रम। उसके बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। ई श्रम कार्ड का ऑफिशियल Portal इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों अगर आप ई श्रम कार्ड बनाना चाहते हैं और तीन हज़ार रुपये का पेंशन हर महीना पाना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले ई श्रम कार्ड के ऑफिशियल Portal पे चले आना है और ब्राउजर में टाइप करना है ई श्रम dot G O V dot in. इस प्रकार से टाइप करने के बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो ई श्रम कार्ड का ऑफिशियल Portal इस प्रकार से ओपन हो जाता है और यही Portal के माध्यम से ई श्रम कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आपका ई श्रम कार्ड बना हुआ है और अगर आप तीन हज़ार रुपये का पेंशन लेना चाहते हैं हर महीना तो उसके लिए आप यहाँ से आवेदन कर सकते हैं, जो घर बैठे आपको जो है कि हर महीना तीन हज़ार रुपये का पेंशन दिया जाएगा। तो उसके लिए इसी वेबसाइट पर आपको आना होगा। अब हम गवर्नमेंट का लास्ट दसवां वेबसाइट के बारे में बात करने वाले हैं कि दसवां वेबसाइट कौन सा है और इस वेबसाइट से हमें क्या बेनिफिट मिलने वाला है। चलिए सबसे पहले इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। उसके लिए ब्राउजर में टाइप करना है एन पी सी आई। जैसे आप टाइप करके जैसे सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। एन पी सी आई का ऑफिशियल Portal इस प्रकार से ओपन हो जाता है और दोस्तों यहीं से आप घर बैठे अपना बैंक अकाउंट में आधार N P C I D B T को लिंक कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, यहाँ तक कि आपको बैंक में भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो लिंक करने के लिए यहाँ पे जो दिख रहा है आधार सीडिंग इनेबलर के ऑप्शन, इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए बैंक अकाउंट में आधार N P C I D B T को लिंक करने के लिए इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है और यहीं पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, सीडिंग वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, जिस बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक के नेम को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आप जो है कि बैंक अकाउंट में आधार N P C I D B T को लिंक कर सकते हैं और फिर गवर्नमेंट का जितना भी योजना का बेनिफिट होगा डीबीटी के द्वारा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट किया जाएगा। तो यहाँ पे आप सभी को समझ में आ गया होगा कि गवर्नमेंट का 10 ए वेबसाइट है जो 10 योजना के लिए है और इस प्रकार से आप आवेदन कर सकते हैं और गवर्नमेंट से इस प्रकार से आप बेनिफिट उठा सकते हैं।